असलाम लेकॉम होप आप सब ठीक ठाक होंगे मैंने कुछ ब्रेक ले ली थोड़े टाइम के लिए वीडियो अपलोड नहीं कर पाई और उसके लिए सोरी हूं थोड़ा रोटीन में आने के लिए टाइम लग रहा था वच्चे बैक टू नॉमल हुए सब्टेंबर में बैक ट राइम पर वीडियो देखने को मिलेंगी और अभी कुछ बारिश का मौसम हो रहा है और थोड़ा क्लावडी सा और वेदर चेंज हो रहा है तो खिजां का मौसम में शूरू हो रहा है तो इसकी वज़ा से मैं मैंने सोचा कि कुछ डिफरेंट बनाते हैं हर बार बारिश में प्रकोड़े या समोसे बनाते हैं तो इस पार कुछ डिफरेंट बनाते हैं आज मैं चिक पीज के साथ टिक्कियां बना रही हूं उनको चिक्कियों को मैश करके बनाएंगे तो कुछ डिफरेंट है आप ट्राइ कीजिएगा मुझे बताईएगा तो इसके लिए मैं इंग् यह प्लैंट फ्लार है यह टू एन हाफ टेबल स्पून है प्याज है छोटी वाली प्याज देख लिए है उसको बहुत बारीक काटा है ग्रीन चिली एक टीस्पून के करीम हैं टू टेबल स्पून सबस धनिया है फ्राइंग के लिए ये कुकिंग ओयल है वेजटेबल ओयल में यूज करती हूं ये खुश्ट पिसा हुआ धनिया ये हाफ टी स्पून है जीरा सफेद जीरा हाफ टी स्पून है नमक हाफ टी स्पून है करी पाउडर हाफ टी स्पून है और रैट चिली यह भी ब tipo है first लुड़ाक बिलमा गरेंड wonder ऐसको कम और ज्यादा सकते हैं यह बनाड करते हैं of a 니 aAP कितनी si हैं तो आप उसको का We node ise बिलमा बिलमाई ने की अको को निहाज जैजा अपनी मरसी से मिसाले तो अबी यह बनाना शुरू करते हैं से पहले एक मैंने बॉल लिया और उसमें मैं चिकपीज कालूंगी और इनको जैसे इससे आलो मैश करते हैं वैसे ही इसको ऐसे चिकपीज को मैश करने नहीं ठीक है तो आपां से बी करना चाहें तो कर सकते हैं पहुत सफ्ट हुए होते हैं की तो इस व्जा से यह असानी से मैश साथ से भी एएसन अगर कोई दाना रहा गये तो आप उसको ऐसे हाथ से भी कर सकते है ठीक है नजर भी आ रहा है तो नहीं है जाब इसके अंदर हम डालना शुरू करेंगे सारे मसाले हल्डी डाली उसके बाद नमक जीरा पौडर लाल मिर्च करी पौडर खुश्क धनिया पिसा हुआ ग्रीन चीलीज यह इसमें प्यास एट की धनिया ठीक है पहले इन सारी चीजों को मिक्स कर लेते हैं अच्छे से इसमें मसाला ऐसे जाए टाली डाल पाटा गुंते हैं जैसे इसको अच्छे से गूंद लेना है ठीक है अब इसमें यह मैं जाल रही हूं लैंड फ्लार थोड़ा सा थोड़ा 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 करके डाल लिए हूं ताके यह बहुत थिक ना हो जाए ठीक है इसको बहुत थिक नहीं करना है अगर आपको पतला लग रहा है तो इसमें आप और मैंट डाल सकते हैं अगर आपको ठोड़ा है थोड़ा थवा करके डाले अगर ठीक लगे तो आप गमड़ाने ठीक है इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ये मसाला रेडी हो गया है अभी इसकी टिक्यां बना लेनी है ठीक है छोटी छोटी सी टिक्यां कबाब की तरह इसे इसको अच्छे से दबाके जोड़के और ये ठीक्यां बनाते जाना है और फिर इनको फ्राइब करना है ये ठीक्यां से रेडी हो गही है और मैंने और गरम करने के लिए रखा है और अभी इनको फ्राइब करना है इसको डीप फ्राइब करना है ठीक है अभी ये गरम हो चुका है तो इसमें ये ठीक्यां डालना सुझी सकते हैं आइस्ता आइस्ता इनका तेस्त बिलकुल ऐसे होता है जैसे वेसन की रोटी बनाते हैं वेसन की रोटी तरफ से रेडी हो जाए जो इनको साइट चेंज करते जाना है हलका सा गोर्डन ब्राउन करना है अभी हो गये हैं तो इसको भी आज का इसका हम इस वाल बेसे हैं और आज से अभी हो चुके हैं होप आप सब को मुझे टिक्क्यां अच्छी लगेंगी ट्राइ कीजिएगा और मुझे बताईएगा कि आपको यह एसपी कैसी लगी केचप के साथ स्वेच चिली सोस के साथ या जॉग मिंट सोस के साथ चटनी के साथ आप इसको सर्फ करें रेली नाइस और सब्सक्राइब कीजिएगा लाइक कीजिएगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट कीजिएगा बताईएगा और इंशालला अगली रेसेपी के लिए मिलेंगे टेक केर अलाहाफिज